नमस्कार। मकर राशि पृथ्वी तत्व की राशि है, स्वामी शनि है। आप गंभीर प्रकृति, आध्यात्म की तरफ रुचि और काम के प्रति लगन होती है आप में। मंगल दोष, अगर कुंडली में लग्न में चार, सात, आठ और बारहवें खाने में मंगल हो तो मंगल दोष पैदा होता है। आपकी कुंडली में मंगल दोष है तो ये विवाह में बाधा उत्पन्न करता है। मंगल दोष कभी-कभी सारे रस्म के बाद भी विवाह तोड़ने का कारण बन जाता है, टूटने का कारण बन जाता है। शादी तय होकर भी कभी-कभी टूट जाता है। आप मंगल दोष की शांति जरूर करवाएं। वैसे तो मकर राशि के लिए अपनी माँ और बेटी के साथ रिश्ता बहुत इम्पोर्टेंट है। आपकी माँ आपकी बेटी आपकी किस्मत की चाबी है, इस बात को याद रखिए। अगर चंद्रमा यहाँ कमज़ोर हो जाए तो कभी-कभी रिश्तों में दिक्कतें पैदा हो जाती है। यहाँ पर बेटियाँ अक्सर इकलौती होती है और उनके दूर जाने से आपसी रिश्तों में समस्या देती है या आपसी रिश्ते बिगड़ जाते हैं। मकर राशि वालों वाले अपने घर के उत्तर दिशा में धन का स्थान बनाएं तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। यहाँ कुबेर का एक चित्र रखें छोटा सा तो बेहतर होगा। धन के स्थान पर भूल कर भी सोना मत रखिए। वैसे तो मकर वालों की कुंडली में मंगल तथा सप्तम भाव में चंद्र हो तो धन योग बनता है। अगर आप हीरा पहनते हैं तो आपको बहुत बेनिफिट होगा, कैरियर में फ़ायदा होगा, पद प्रतिष्ठा, संतान से संबंध बेहतर होंगे, प्रेम बुद्धि बढ़िया होगा, बढ़िया पोजीशन, आपका जो पोजीशन वो बेहतर होता चला जाएगा, आपको हीरा सूट करेगा। हमने आपको इसके पहले वीडियो में बताया है मकर राशि वाले अपने क्षेत्र में माहिर होते हैं, अपने विषय में माहिर होते हैं। अगर ये ज्योतिष हैं तो ज्योतिष के क्षेत्र में माहिर होंगे, डॉक्टर हैं तो डॉक्टर के क्षेत्र में माहिर होंगे। इनकी सबसे बड़ी कमजोरी होती है इनकी योग्यता का इनको घमंड होता है। आपको हम पहले वीडियो में बताया है, अब हम आपको आगे बताते हैं। मकर लग्न वाले अगर शनि का रत्न नीलम धारण करें तो आपको आर्थिक सफलता मिलेगी, शिक्षा में वृद्धि होगी। आप इस रत्न को लाइफ टाइम धारण कर सकते हैं। आपके लिए पन्ना भी बहुत सुटेबल रत्न है, भाग्य में वृद्धि होगी। हीरा पहनने से संतान संबंधी समस्याएं दूर होंगी। आप माणिक्य पुखराज कभी भी धारण ना करें। आप मोती और मूंगा दशा अंतर्दशा में सलाह लेकर धारण कर सकते हैं। आप सेहत के मामले में लापरवाही ना करें। जिम्मेदारी आप उतनी ही लें जितनी आप संभाल सकते हैं।
आप अगर हनुमान जी की शरण में रहेंगे तो आपके लिए बहुत बेहतर होगा। मकर लग्न के लिए बृहस्पति, मंगल, चंद्रमा अशुभ सिद्ध होते हैं। इनकी दशा महादशा कष्टकारी सिद्ध होता है। आपके लिए शुभ अंक पाँच और सात है। शुभ रंग आसमानी, सफ़ेद, स्लेटी और हरा रंग है। और शुभ दिन शुक्रवार, शनिवार, बुधवार। आपके इष्ट शिव जी हैं। गुरुवार को नया काम आप आरंभ ना करें। मकर लग्न वालों को धनु, मीन, कर्क, मिथुन राशियों से या लग्न से विवाह करने से बचना चाहिए। आप लोहे से संबंधित व्यवसाय में आपको लाभ होगा। मकर लग्न वालों को पश्चिम दिशा से लाभ प्राप्त होता है। आपके अच्छे मित्र वृष, तुला, कर्क, कन्या वाले होते हैं। यदि किसी को व्यापार के लिए पैसे देने हो तो बुधवार को आप पैसे ना दें। बुधवार के दिन दिए गए पैसे बहुत मुश्किल से आपको लाभ दिलाएगा। पूंजी फंसने की भी संभावना रहती है यहाँ पर। व्यापार के लिए रात्रि में ही अपनी योजनाएं बनानी चाहिए आपको। जब तक सूर्य उदित रहे अपनी योजना के बारे में किसी से आप स्वयं चर्चा ना करें। आप चांदी का छल्ला या चांदी का कड़ा जरूर धारण करें और बहुत सारे पीपल के पौधे लगाएं। संघर्ष, आपके पास पैसे तो बहुत होते हैं, लेकिन आपको संघर्ष पैसे बचाने के लिए करना पड़ता है। आपको कर्क, सिंह, वृश्चिक राशि वालों से सावधान रहना चाहिए। यहाँ पर आपको भावनात्मक धोखा मिल सकता है। विवाह या प्रेम के मामलों में खास करके इनसे बचने के लिए आप चंद्रमा को अर्घ दें। Thank you.